ओके, पिछले कुछ टाइम से लगातार रियल मुद्दों पे मूवीज बनकर आ रही हैं और ऐसा नहीं है लोगों को वो पसंद भी आ रही हैं, जैसे the Kashmir file, the Kerala story और उरी मूवी। पर अब वहीं आ चुका है yami gautam का Article 370 movie का टीजर, वो भी एक मिनट चालीस सेकंड का। अब कैसा ये टीजर, आइए बात करते हैं। वेल एंटरटेनमेंट के मामले में लगा ना पाए तुम्हें कोई चेपी, इसलिए बार बार ऑनेस्ट रिव्यू देने आएगा तुम्हारा भाई जेपी। टीजर की शुरुआत में ही हमें खूबसूरत सा Kashmir दिखाया जाता है, फिर उसके बाद सत्तर साल से चल रहे आजादी के नारे दिखाए जाते हैं और कैसे वहां पर टेररिज्म, ग्रुपिज्म, सेपरिज्म फैल रहा है उसकी कुछ झलक दिखाई जाती है। जो ऐसा देखने में लग रहा है कि मूवी के अंदर कुछ रियल फुटेजेस को इस्तेमाल किया गया है, जो मूवी के लिए अच्छी बात तब हो सकती है जब पूरी मूवी के अंदर थोड़े थोड़े सीन रियल फुटेजेस के डाले गए हों। ऐसा ना हो कि जितना हमें टीजर में दिखा दिया बस उतना ही सीन हो। इस टीजर में अगर हम गौर फरमाए तो टीजर के अंदर हमें पुलवामा अटैक का भी शॉट दिखाया जाता है जो बहुत ही क्लियर है, और हो भी क्यों ना, क्योंकि इस मूवी को भी वही बना रहे हैं जिन्होंने उरी मूवी को भी मेक किया था। अब मूवी के नाम से ही मूवी की ज्यादातर स्टोरी समझ में आ जाती है, पर इस मूवी के टीजर के कुछ शॉट देखकर ऐसा लग रहा है कि ये मूवी उससे कहीं ज्यादा ऊपर होने वाली है, क्योंकि मूवी के टीजर को देखकर इतना समझ में आ रहा है कि ये मूवी सिर्फ Article 370 को ही कवर नहीं करेगी, बल्कि Kashmir के कुछ ऐसे चीजों को भी कवर करेगी जिसे हम लोगों को देखना चाहिए। हालांकि ये मूवी इस चीज को तो साफ दर्शाएगी कि Article 370 लगने पर Kashmir का क्या हाल हुआ और Article 370 हटने के बाद क्या सिचुएशन Kashmir में है। अब ये मूवी ट्रू इवेंट से तो इंस्पायर है, पर इस मूवी के अंदर कितना रियलिज्म हमें देखने को मिलता है और कितनी चीजें हमें फिक्शनल देखने को मिलती है वो तो मूवी देखने के बाद ही पता चलेगा। पर जब भी कोई मूवी ट्रू इवेंट से इंस्पायर होती है तो उस मूवी को अच्छा बनाने के लिए उसके अंदर फिक्शनल चीजें जरूर डाली जाती हैं। वैसे भी जिस तरह इस टीजर को एंड दिया गया है एक डायलॉग के साथ, वो डायलॉग सुन के ऐसा लग रहा है कि वो अमित शाह सर की आवाज है, पर ऐसा यकीन से नहीं कह सकते। बाकी अगर आप उस वॉइस को पहचान पाए कि वो किस पर्सन की आवाज है तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताना। पर इस टीजर को जिस तरह एंड किया गया है वो आपके अंदर एक अच्छा वाइब छोड़कर जाता है, जिसकी वजह से आप मूवी के लिए एक्साइटेड हो सकते हैं। मैं इस मूवी के लिए एक्साइटेड हो रहा हूं क्योंकि इस मूवी के मेकर्स उरी के मेकर्स हैं। अब आपके क्या थॉट्स हैं इस मूवी को लेकर, आप कमेंट्स में जरूर बताना। बाकी मैं आपको मिलता हूं अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय। और हाँ, पिक्चरों के लिए थोड़ी लालच जरूरी है। बाय।